हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और बड़ी अपडेट यहां पर स्वास्थ्य विभाग की तरफ से निकल कर आ रही है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जानना। दोस्तों, स्वास्थ्य विभाग लगातार नई नई खबर दे रही है। आज का जो खबर है बहुत ही ज़्यादा खुशखबरी है, सबको यहाँ पर फ़ायदा मिलने वाला है, सभी को एक साथ मिलेगा फ़ायदा। अब अलग अलग यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला है, एक ही बार में सब कुछ आप लोग को मिल जाएंगे। क्या इसमें ANM, GNM, counsellor सहित जितने भी संविदा के कर्मी होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट पर जॉब कर रहे हैं, क्या उनको फ़ायदा मिलेगा? ये एक बड़ी क्वेश्चन होगा, इस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ ही दोस्तों, ये जो मैं जानकारी दे रहा हूँ उसके लिए विभाग का नोटिस भी आ चुका है, तो चलिए विभागीय नोटिस पर देखते हैं और पूरी करते हैं इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट जानकारी। दोस्तों, ये अभी आज का पेपर के माध्यम से दिया गया है और आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर भी देख लोगे एक से दो दिन के अंतर्गत, ठीक है। यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है ये सब जानकारियाँ। यहाँ पर लिखा हुआ है चिकित्सकों को सेवानिवृत्त होने के दिन ही सेवांत का लाभ, यानी कि अब जितना भी यहाँ पर चिकित्सक हैं अगर वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं, अपनी नौकरी से रिटायर हो जाते हैं, तो तुरंत ही उसको सेवांत का लाभ मिलेगा। यानी जितना भी उसको लाभ सरकार की तरफ से मिलना है वो अब आपको तुरंत मिल जाएंगे, उसके लिए ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। पूरा डिटेल्स देख लीजिए, फिर आपको संविदा वाले पर भी बात करेंगे। स्वास्थ्य विभाग ने तय किया है कि डॉक्टर, चिकित्सा शिक्षकों को सेवानिवृत्त होने वाले दिन ही सभी प्रकार के सेवांत लाभ दिए दिया जाएगा। पेंशन से लेकर के उपार्जित अवकाश या इस प्रकार का दूसरा लाभ प्राप्त करने के लिए उन्हें इधर उधर भटकना नहीं होगा। विभाग के विशेष कार्य पदाधिकारी शिशिर कुमार मिश्र ने प्रदेश के सभी राजकीय मेडिकल कॉलेज अस्पताल के प्राचार्य और अधीक्षक को एक पत्र भेजा है। यानी हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री के पदाधिकारी, स्वास्थ्य विभाग के पदाधिकारी है शिशिर कुमार मिश्रा, जो कि इस राज्य के अंतर्गत जितने भी राज्य के मेडिकल कॉलेज एंड अस्पताल हैं सभी के प्राचार्यों को यहाँ पर एक नोटिस भेज दिया गया कि अब जैसे ही यहाँ पर डॉक्टर्स, चिकित्सक, शिक्षक अगर यहाँ पर सेवानिवृत्त होते हैं, रिटायर होते हैं, तो उनके साथ जो भी फायदा मिलने वाले हैं सारे फायदा इन लोग को एक साथ मिल जाएंगे। ये एक बड़ी अच्छी पहल है, एक अच्छी खबर है सारे लोगों के लिए कि अब इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है, इसमें स्पष्ट लिख भी दिया गया। लेकिन अब हम बात करते हैं संविदा कर्मी का, जो संविदा पर यहाँ पर जॉब कर रहे हैं, जिन संविदा कर्मी को यहाँ पर जॉब यहाँ पर मिला हुआ है, खास करके यहाँ पर संविदा में ANM वाले आते हैं, जीएनएम वाले आते हैं, काउंसलर होते हैं, उसके बाद ड्रेसर होते हैं, बहुत सारे जो पोस्ट हैं जो संविदा पर हैं। डायरेक्ट संविदा वाले की बात कर लेता हूं, इनको क्या फ़ायदा मिलेगा। मैं दोस्तों बता दूं कि संविदा पर जो भी कर्मी यहां पर काम कर रहे हैं उसके लिए एक ईपीएफ अकाउंट खुलता है, ठीक है, ईपीएफ अकाउंट खुलता है। अब इस ईपीएफ अकाउंट के अंतर्गत जो आपके पेमेंट जमा होते हैं, ये पेमेंट आपके रिटायरमेंट के बाद ये डबल होकर के आपको मिल जाते हैं। तो बस संविदा कर्मी को यही फ़ायदा मिलता है। इसमें भी गवर्नमेंट का एक रूल आया था, कुछ दिन पहले हम देखे थे, उसका वीडियो डाले थे कि जो बिहार सरकार के अंतर्गत पंद्रह हज़ार से ऊपर तक की नौकरी कर रहे हैं उन लोगों के लिए ईपीएफ अकाउंट खुलेंगे। वैसे रूल चेंज होते रहते हैं, लगभग अगर तय किया जाए तो सरकार लगभग सबको ईपीएफ अकाउंट खुलवाएंगे और सबको यहाँ पर फ़ायदा मिलेंगे। तो यही फ़ायदा है संविदा कर्मी को, ईपीएफ वाला, ईपीएफ में जो पैसा मिलेगा उसी में सरकार और अपना भी अनुदान दे करके आप अगर रिटायर करते हैं या जॉब छोड़ जाते हैं तो ये इसमें से आप आपको फ़ायदा मिलेंगे। तो यही जानकारी था दोस्तों। अब कोई भी और जैसी नई ऑफिशियल जानकारी आती है तो हम आपको बिल्कुल रूप से इसी चैनल के माध्यम से अपडेट करेंगे। और इसके लिए अधीक्षक को एक पत्र लिख दिया गया, यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपको नोटिस आज अपडेट हो जाए तो हो जाए, क्योंकि न्यूज़ आज का ही है, नहीं तो आपको नेक्स्ट डे में बिल्कुल रूप से ये ऑफिशियल टाइप का नोटिस भी आपको मिल जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप में हम ये पीडीएफ डाल देते हैं, आप लोग भी देख लीजिएगा, खुद से पढ़ लीजिएगा। और नई जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलेंगे हम आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you.